नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? सबको नमस्कार। उम्मीद होगा कि बड़े अच्छे होंगे। आज का जो सेशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, जो पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा और वो होगा बजट 2024 2025। लेकिन याद रखना ये Interim Budget है, ये Interim Budget है। Interim Budget वो बजट कहलाता है, देखो एक होता है रेगुलर बजट जो साल में एक बार आता है, और Interim Budget का मतलब होता है जो Interim Budget होता है, इंटरिम, ये जो बजट होता है ये कुछ समयों के लिए होता है, कुछ समय के लिए, जैसे 3 से 4 महीने के लिए, कुछ समय के लिए होगा। जैसे कि मान लीजिए 1 फरवरी 2024 को बजट आया है, तो अभी क्या होगा कि चुनाव है और फिर से 2024 में नया सरकार बनेगा, तो ये 3-4 महीने के लिए ये बजट आया है, और जब फिर नई सरकार आ जाएगी तो फिर आगे बजट कंटिन्यू हो जाएगा। तो ये Interim Budget है, कुछ समयों का बजट। अब जैसे जो पिछले साल वाला था वो कंप्लीट एक साल का बजट था, क्योंकि उसमें कोई चुनाव थोड़ी आने वाला था, वो तो पूरा एक साल था। तो Interim Budget कुछ सालों का होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये जो बजट है वो Interim Budget है और ये कुछ समय के लिए है, 3 से 4 महीने के लिए। आइए सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो अगर बजट का थोड़ा सा अगर इतिहास जानने की कोशिश करूं थोड़ा सा, तो आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि इतिहास बड़ा जरूरी है इसका, बिना इतिहास जाने आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो याद रखिएगा जो हमारा बजट है, जो हमारा बजट है रियल में ये कौन से शब्द से बना है और किस शब्द की ये उत्पत्ति है। तो याद रखना ये फ्रेंच का एक शब्द है, यानी फ्रेंच शब्द है, और फ्रेंच का बॉगेट शब्द से बना है बजट, और जिसका अर्थ होता है चमड़े का बैग, जिसका अर्थ होता है चमड़े का बैग। तो देखते हो ना, ऐसे बैग लेकर आते हैं वित्त मंत्री। ये देखिए, पहले तो पूरा बैग लेकर आते थे, अब तो डिजिटल हो गया है। ये nirmala sitaraman है, वित्त मंत्री पेश करती हैं बजट। तो पहले ऐसे बैग लेके आते थे, चमड़े का बैग, अब तो डिजिटल हो गया है बेसिकली ये सारी चीजें। तो याद रखिएगा ये फ्रेंच का एक शब्द है, बॉगेट से बना है और इसका अर्थ होता है चमड़े का बैग। शायद उम्मीद होगा कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। याद रखिएगा 1773 में, 1773 में रॉबर्ट वालपोल एक व्यक्ति थे इंग्लैंड के, रॉबर्ट वालपोल, वालपोल। इन्होंने सबसे पहले अपने कैबिनेट के साथ एक थैले में भरकर अपने एक साल की योजना, खर्च, अपने एक साल का इनकम, उन सब का ब्यौरा दिया था सबसे पहले 1733 में। लेकिन ये सिर्फ, ये सिर्फ अपने लिए इन्होंने बनाया था, वालपोल ने, सर वालपोल ने। ये वित्त मंत्री हुआ करते थे ब्रिटेन के, लेकिन ये पूर्ण रूप से नहीं था। याद रखना, ये पूर्ण रूप से, ऐसा नहीं कि जर्मनी में भी हो गया, इंग्ल-, अ, अमेरिका ना, ये सिर्फ ब्रिटेन में पहली बार पेश हुआ है 1733 में। तब ब्रिटेन में सबसे पहले बजट पेश हुआ था 1733, वित्त मंत्री का नाम था वालपोल। याद रखिएगा, थोड़ा सा और आगे चलते हैं हम। भारत में बजट के जन्मदाता, अब भारत आ गया, अभी तक ब्रिटेन था, अब इंडिया आ गया। और अगर इंडिया की बात करेंगे तो 1860 में एक वायसरॉय हुआ करते थे कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग, और उन्होंने एक अपने, अ, वित्त मंत्री को बुलाया था जिसका नाम था विल्सन। और विल्सन ने सबसे पहले भारत में बजट पेश किया था, विल्सन। इसीलिए विल्सन को बजट का जन्मदाता कहते हैं भारत में। भारत में, भारत में बजट के जन्मदाता कहते हैं। तो यह भी क्वेश्चन क्लियर। थोड़ा सा और आगे चलने की कोशिश करेंगे तो आजाद भारत में, ये तो हम आजाद नहीं थे, आजाद भारत में पहला बजट और एक आजादी से पहले आजाद भारत का प्रथम बजट। याद रखना, 26 नवंबर 1947 को आर के शनमुखम चेट्टी, जो आजाद भारत का पहला बजट पेश किया था, शनमुखम चेट्टी। तो आप कहोगे ये है शनमुखम चेट्टी, आजाद भारत का पहला बजट पेश करने वाले, क्योंकि पहले वित्त मंत्री थे। आप कहोगे कि सर लियाकत अली कौन थे? लियाकत अली ने जो बजट पेश किया था वो 9 अक्टूबर 1946 से लेकर 14 अगस्त 1947 तक, यानी आजादी से पहले तक का बजट पेश किया था। तो ये इनका अंतरिम बजट था, अंतरिम, क्योंकि कुछ समयों का था ये। और उसके बाद भारत आजाद हो गया 1947 में, और ये आदमी फिर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन गए। तो ये आजाद भारत से पहले अंतरिम बजट पेश करने वाले व्यक्ति हैं।
और आजाद भारत का पहला बजट सन्मुखम चेट्टी ने पेश किया था और आजादी से ठीक पहले लियाकत अली ने पेश किया था। और यह वही लियाकत अली हैं जो कि पाकिस्तान के फिर पीएम बन गए। और मजे की बात है, ये वही व्यक्ति है लियाकत अली जो हरियाणा से थे, करनाल से, करनाल से इनका संबंध है, हरियाणा से है लियाकत अली। चलिए भैया, अनुच्छेद 112 में बजट शब्द का उल्लेख है। केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में बताया गया है और 2017 से यह हर एक एक फरवरी को पेश होता है। पहले यह फरवरी के लास्ट में होता था, लेकिन 2017 से यह सबसे पहले 1 फरवरी को पेश हो जाता है बजट। और इसके ठीक एक दिन पहले इकोनॉमिकल सर्वे पेश होता है, आर्थिक नीति, आर्थिक नियोजन। तो याद रखिएगा 2017 में एक और बदलाव किया गया। दो बदलाव हुए थे 2017 में। एक बदलाव हुआ कि 1 फरवरी को बजट पेश होगा, और एक बदलाव हुआ कि जो जनरल बजट है यानी आम बजट, जो केंद्रीय बजट है प्लस जो रेल बजट है, ये दोनों अब एक साथ आएंगे। पहले अलग अलग आते थे, अब इन दोनों का प्रावधान एक कर दिया गया। अब रेल बजट अलग से पेश नहीं होगा, इसी में मिक्स करके आएगा। तो रेल बजट और केंद्रीय बजट 2017 से एक हो गया। और याद रखिएगा 1 फरवरी को बजट आने लगा। याद रखिएगा nirmala sitaraman ऐसी महिला हैं, nirmala sitaraman, जो छठी बार बजट पेश की हैं। अगर सबसे ज्यादा बजट पेश करने का रिकॉर्ड देखोगे, सबसे ज्यादा, तो नीलम संजीवा रेड्डी, नीलम संजीवा रेड्डी सबसे ज्यादा बजट पेश किए 10 बार। और लगातार कहोगे तो ये भी 6 बार, लगातार 6 बार, और कुछ साल छोड़ के, कुछ साल छोड़ के 10 बार। लेकिन नील, nirmala sitaraman जो है वो ओवरऑल 6 बार, निर्मला 6 बार लगातार। तो लगातार में अगर देखोगे तो दोनों बराबर हो गए, लेकिन ओवरऑल तो नीलम संजीवा रेड्डी सबसे ज्यादा है, nirmala sitaraman 6 बार हैं जो इस साल बजट पेश किए हैं। ये रिजल्ट बहुत अच्छा है, ये डॉक-, डाटा बहुत अच्छा है। सीडी देशमुख अकेले ऐसे व्यक्ति थे जो रिजर्व बैंक के गवर्नर के पद पर रहते हुए वित्त वर्ष 1951 और 52 का अंतरिम बजट प्रस्तुत किया था।
उस समय सरकार को पैसे की जरूरत थी, जिसके लिए टैक्स में बढ़ोतरी करने की जरूरत थी। इस काम के लिए देश, देशमुख ने जनता से एक अलग ही अपील की थी, ठीक है। और ये पहले ऐसे सीडी देशमुख व्यक्ति हैं जो आरबीआई के गवर्नर होते हुए भी भारत सरकार का बजट पेश किया था। Interim Budget वो भी था इक्यावन बावन का, क्योंकि उसी टाइम चुनाव होना था, पहली बार भारत में चुनाव होना था। आइए, भारत का प्रथम बजट किसी भारतीय ने नहीं, एक अंग्रेज वित्त मंत्री ने पेश किया था। सबसे पहले वही 1860 वाला, ठीक है। 1946 और 47 में भारत का बजट प्रस्तुत करने वाले वित्त मंत्री लियाकत अली थे। फिर ये पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बन गए 46 में। वही भारत में बजट प्रस्तुत करने की परंपरा ईस्ट इंडिया कंपनी ने शुरू की थी, आपको पहले ही पता है, 1733 में। बजट वित्त मंत्री जेम्स विल्सन ने 1860 में पेश किया था, जो कि भारत में पहला बजट था। आर के एस शनमुखम चेट्टी पहले भारतीय हैं जो आजादी में वित्त मंत्री थे और आजादी के बाद और बजट पेश किया था। 15 अगस्त 1947 से 31 मार्च 1948 तक केवल साढ़े सात महीने के लिए बजट पेश हुआ था। इसमें देश में फरवरी में ही बजट प्रस्तुत करने की परंपरा की शुरुआत हुई, जबकि गणतंत्र बनने के बाद जो प्रथम बजट आया था वो 28 फरवरी 1950, यानी गणतंत्र होने पर, यानी 1950 में जब हम 26 जनवरी 1950 को जब हम गणतंत्र हो गए, जनवरी में, फिर फरवरी में बजट आना था, तो गणतंत्र भारत का जो पहला बजट था वो जॉन मथाई ने पेश किया था। लेकिन सवाल पूछेगा आजादी के बाद, तो आजादी के बाद तो शनमुखम चेट्टी, लेकिन गणतंत्र होने के बाद पहला तो जॉन मथाई, जॉन मथाई। यह योजना आयोग पर बेस्ड था और अब का जो बजट होता है वो नीति आयोग पर बेस्ड होता है, क्योंकि योजना आयोग का नाम बदल के नीति आयोग कर दिया गया है। 1946 का बजट लियाकत अली खान ने प्रस्तुत किया था, डेढ़ वर्ष के बाद पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बन गए थे। लियाकत अली ने 2 फरवरी को बजट प्रस्तुत किया उसी इमारत में जहां पे संसद भवन है। अब तो वो पुराना हो चुका है क्योंकि भारत में अब नया संसद भवन बन चुका है, तो अब तो वो संसद भवन भी हमारा नया हो चुका है। ये बड़ी बेहतरीन चीज है। Interim Budget 116 में है और पूर्ण बजट 112 में है। Interim Budget यह चुनाव से पहले कार्यकाल के अंतिम वर्ष के दौरान वर्तमान सरकार द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। वो इंतरिम अभी बताया था कुछ समयों के लिए। नई सरकार के कार्यभार संभालने के बाद अपने कार्यकाल के पहले कार्यकाल के दौरान जो प्रस्तुत किया जाता है वो पूर्ण बजट होता है।
इसमें वोट ऑन अकाउंट या अनुमोदन के, अब इंतरिम की बात कर रहा हूं, इसमें वोट ऑन अकाउंट या अनुमोदन के रूप में जाना जाता है। सरकार सीमित अवधि के लिए इस पर व्यय खर्च करता है। आज पूर्ण बजट में दो भागों में प्रस्तुत होता है। इसमें पहला जो होता है वो आय की विस्तृत संरचना और दूसरा भविष्य में जुटाए जाने वाला पैसा, ये होता है। जो इंतरिम होता है वो दो से चार महीने का होता है और जो पूर्ण होता है वो पूरे वर्ष के लिए होता है। तो ये मेन रीजन है इसके इंतरिम के और पूर्ण बजट के। ये थोड़ा सा इतिहास था जो आपको बताने की कोशिश किया था। अब आ जाते हैं हम केंद्रीय बजट 2024 को लेकर। केंद्रीय बजट 2024 को लेकर देखिएगा, वित्त मंत्री ने, वित्त मंत्री nirmala sitaraman के द्वारा पेश किया गया था। nirmala sitaraman के द्वारा पेश किया गया था छठवीं बार, ठीक है, लगातार हो गया ये। अगर महिला के रूप में देखोगे, महिला के रूप में तो सबसे पहले, सबसे पहले इंदिरा गांधी ने पेश किया था। इंदिरा गांधी ने सबसे पहले पेश किया था। इंदिरा गांधी का बजट था महिला के रूप में देखोगे तो। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, यह केंद्रीय बजट का टैग लाइन है। यह केंद्रीय बजट का टैग लाइन याद रखिएगा, टैग लाइन है और इसके बिना कुछ भी नहीं है। और अगर बजट को देखोगे चार भागों में बांटा गया है, गरीब, महिला, युवा और अन्य दाता यानी किसान। गरीब, महिला, युवा और अन्नदाता, इन चार लोगों को मिलकर अपना बजट वर्गों में बांटा गया है। छोटी-छोटी बातें हैं इस बजट की जो समझने की कोशिश करेंगे। केंद्रीय बजट 2024, उधारी से अगल, उधारी से अलग कुल प्राप्ति 30.80 लाख करोड़ रुपए है। यानी उधारी यानी जो हम कर्ज लिए उससे अलग, और कुल व्यय 47.66 लाख करोड़। कमाई हुआ है इतना, खर्चा हो गया इतना, घाटे का बजट है। राजकोषीय घाटा जीडीपी का अनुमान 5.14% रहने का अनुमान है। ये आंकड़ा याद रखिएगा मेरे लाल, आंकड़े ही हैं इनमें। कुल 10 वर्षों में 25 करोड़ लोगों को बहुआयामी गरीबी से बाहर निकाला गया है।
प्रधानमंत्री जनधन खाते के उपयोग से बैंक खातों में 34 लाख करोड़ रुपए का प्रत्यक्ष ट्रांसफर किया गया है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तहत 78 लाख फेरी वालों को ऋण सहायता प्रदान की गई है, जो घूम घूम कर चीजें बेचते, 78 लाख फेरी वालों को इतनी सारी सर्विसेज मिली हैं। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत 18 व्यवसायों से जुड़े कारीगर और शिल्पकारों को एंड टू एंड मदद की गई है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत 11.8 करोड़ किसानों को वित्तीय सहायता प्रदान की गई है, यानी इतना करोड़ किसानों को वित्तीय सहायता प्राप्त की गई है। चलिए भैया, प्रधानमंत्री फसल बीमा के योज-, तहत 4 करोड़ किसानों को फसल बीमा उपलब्ध कराया गया है। मुद्रा योजना के तहत 30 करोड़ ऋण, ऋण कर्ज महिला उद्यमी को 30 करोड़ रुपए कर्ज दिया गया है महिला उद्यमी को। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 70% मकान ग्रामीण महिलाओं को दिए गए हैं, जो ग्रामीण महिलाएं हैं। आंकड़े याद रखना है मेरे लाल, और इसकी पीडीएफ Galaxy Axis टेलीग्राम पर आज उपलब्ध करा दूंगा, तो आप लोग इसकी पीडीएफ भी देख सकते हैं, सेम पीडीएफ। आइए, अगले 5 वर्षों में 2 करोड़ अतिरिक्त मकान बनाने का लक्ष्य है। छत पर सौर प्रणाली, रूफ टॉप सोलराइजेशन योजना लगभग 1 करोड़ परिवार को प्राप्त होगा। छत पर सौर प्रणाली लगाने से 1 करोड़ परिवार हर महीने 300 यूनिट तक निःशुल्क बिजली प्राप्त करेगा। स्टार लगा लीजिएगा मेरे लाल, यहां से सीधा क्वेश्चन उठेगा और फिर कहोगे कि सर कैसे कैसे सवाल आ जाते हैं। आंकड़े, आंकड़े, बजट में आंकड़े ही तो मेन है और कोई चीज मेन नहीं है मेरे लाल, आंकड़े ही मेन है। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना से 38 लाख किसान लाभान्वित हुए। पूंजीगत व्यय के परिव्यय को 11.1% बढ़ाकर ग्यारह दशमलव ग्यारह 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 करोड़ रुपए किया गया है। जीडीपी का 3.4 है, यानी इतना प्रतिशत से बढ़ाकर इतना कर दिया गया, इतना करोड़ ग्यारह दशमलव ग्यारह ग्यारह करोड़ कर, ग्यारह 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 करोड़ कर दिया गया है। चालीस हजार सामान्य रेल डिब्बों को वंदे भारत मानकों के अनुरूप में बदला जाएगा, यानी स्पेशल मजबूत, जैसे वंदे भारत ट्रेन देखा है, बिल्कुल टेक्नोलॉजी से लैस। चालीस हजार रेलवे डिब्बों को उनमें बदला जाएगा, क्योंकि केंद्रीय बजट का ये प्रोजेक्ट है। देश में हवाई अड्डों की संख्या एक सौ उनचास कर दी गई है और 2030 तक 100 मीट्रिक टन कोयला गैसीकरण और तरलीकरण क्षमता स्थापित की गई है और 2047 तक भारत विकसित देशों में शामिल होने की बिल्कुल कगार पे विकसित देश बन जाएगा। और फिर कहोगे कि सर ये आंकड़े बड़ी दुख देते हैं। अरे भैया पेपर है, पढ़ना तो पड़ेगा। परिवहन के लिए कंप्रेस्ड, कंप्रेस्ड टन कोयला यानी कंप्रेस्ड कोयलीकरण क्षमता की चीजें बनाई जाएंगी परिवहन के लिए। परिवहन के लिए कंप्रेस्ड नेचुरल गैस और घरेलू परियोजनाओं के लिए पाइप्ड नेचुरल गैस में कंप्रेस्ड बायोगैस के चीजें उपलब्ध कराई जाएंगी। यानी जो घर में हम गैस यूज करते हैं उनको भी हम थोड़ा और प्यूरिफाइड करेंगे। ये सरकार की योजना है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। प्रत्यक्ष करों की मौजूदा दरों की बरकरार रखा गया है, यानी जो स्लैब थे वो पुराने वाले हैं, कोई चेंज नहीं है। अप्रत्यक्ष कर और आयतन शुल्क, आयत, आयतन शुल्कों की वर्तमान दरों में वही का वही बरकरार रखा गया, कोई चेंजेस नहीं है। कर रिटर्न प्रोसेस करने की औसत समय सीमा 2013-14 को तिरानवे दिन से घटाकर अब 10 दिन रह गई है, यानी इस चीजों में थोड़ी सी चेंजेस की गई हैं, सर्विसेज को फास्ट किया गया है। इस बार औसतन मासिक सकल संग्रह दोगुना होकर one point one, one point six six lakh crore रुपए बढ़ गया है। कुल व्यय सैतालीस पैंसठ सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए, सैतालीस लाख पैंसठ हजार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए अनुमान लगाया गया है। और कुल प्राप्ति उधारी छोड़कर लगभग तीस लाख अस्सी हजार दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए हमारे पास आया। वही तो कहा था, आया है तीस, खर्चा हुआ है सैतालीस, तो घाटे का चीज है जी, शुरू में ही बताया था आपको। राजस्व घाटा जीडीपी के दो प्रतिशत पर लक्षित है। अब आपको राजस्व घाटा ये सब चीजें इकोनॉमिक्स का टर्म है, अलग से इस पर टॉपिक ले लूंगा। <clears throat> याद रखना, राजस्व व्यय तीन, तीन दशमलव दो प्रतिशत, पूंजीगत व्यय सोलह दशमलव नौ प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है। जीडीपी वृद्धि का अनुमान नॉमिनल जीडीपी 10.5 प्रतिशत की दर से बढ़ने की उम्मीद। देखो, एक नॉमिनल जीडीपी होता है नॉमिनल, और एक होता है रियल। रियल हमेशा कांस्टेंट पर बढ़ता है, यानी कांस्टेंट, और नॉमिनल हमेशा करंट प्राइस पर होता है, करंट प्राइस पर होता है। जैसे कि मान लो 2016 में 10 वस्तु को बनाने में 20 रुपए खर्च होता था, यानी एक वस्तु की कीमत 20 रुपए थी और 10 वस्तु बनाओगे तो 200। 2017 में 8 वस्तु को बनाने पर 30 रुपए खर्च होता था तो 240 रुपए हो गए। 2019 में 5 वस्तु को बनाने पर 50 रुपए खर्च होता है, यानी 250। ये देखो चेंज हो रहा है, क्वांटिटी भी चेंज हो रहा है, रुपया भी चेंज हो रहा है, लेकिन रियल में रेट फिक्स है। 10 वस्तु को बनाया 20 रुपए यानी 200, 8 वस्तु बनाया 20 रुपए 160, पांच वस्तु बनाया बीस रुपए, सो रेट फिक्स है, रियल जीडीपी, इसमें सब चीज चेंज होता है करंट के हिसाब से, नॉमिनल जीडीपी, रियल जीडीपी। अगर जीडीपी डिफ्लेटर देखोगे, डिफ्लेटर, तो इसका फॉर्मूला होता है nominal upon real into hundred, nominal GDP upon real GDP into hundred. जैसे कि हमने ये निकाला नॉमिनल, इनको जोड़ लो, हमने निकाला रियल, इनको जोड़ लो, और नॉमिनल ऊपर, नॉमिनल ऊपर, रियल नीचे, इंटू हंड्रेड, आपका जीडीपी डिफ्लेटर निकल के आ जाएगा। तो ये सब इकोनॉमिक्स के टर्म है, आप लोग और भी अच्छे से पढ़ोगे तो आप कहोगे तो इस पर एक मैं पॉइंट बना दूंगा। पहला भारतीय बजट वही बात है, विल्सन ने पेश किया था। स्वतंत्र भारत का पहला सन्मुखम चेट्टी ने पेश किया था। बजट पेश करने वाले पहले प्रधानमंत्रियों में शामिल थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, आपको पता है। ये सब के सब मैंने बता रखा है। सबसे अधिक संख्या में बजट पेश किए हैं मोरारजी देसाई। बजट पेश करने की तारीख एक फरवरी रखी गई है। बजट का शाब्दिक अर्थ होता है चमड़े का बैग, जो आपको पहले ही पता है। आम बजट और रेल बजट एक साथ पेश हुआ करते थे, सत्रह से पेश हो रहे हैं। बजट पेश करने वाली पहली महिला इंदिरा गांधी हैं। बजट का संविधान में उल्लेख एक सौ बारह है और Interim Budget एक सौ सोलह है। ठीक है, चलिए, वित्त मंत्री नीला nirmala sitaraman ने दो हज़ार पच्चीस में अब चौबीस में अपना छठा बजट पेश किया है। दो हज़ार चौबीस पच्चीस में मनरेगा का सबसे अधिक आवंटन छियासी हजार करोड़ रुपए है। दो हज़ार चौबीस में प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए अस्सी हजार छह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए दूसरे नंबर पर आवंटन हुआ है। जल जीवन मिशन के तहत सत्तर हजार एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए तीसरे नंबर पर सर्वाधिक आवंटन है। ये आंकड़े आपको दिल में बिठाने पड़ेंगे, दिल में बिठाने पड़ेंगे। छियासी हजार, अस्सी हजार, सत्तर हजार बिठा लेना दिल में। विशिष्ट मंत्रालयों को दिए गए आवंटन, ministry of consumer affairs and, ये सब करोड़ रुपए हैं, यानी two point two point one three lakh crore, lakh crore रुपए। इस पर मैं अलग से आपका आंकड़ा दे दूंगा। ये रहे करोड़ में आपको दिए गए हैं आंकड़े, आपको ये दे देता हूं मैं, ये रहे आपके आंकड़े। हाँ, ये देखिए, लाख करोड़ में ये है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस 6.2 lakh crore, ministry of road, road वाला मिनिस्ट्री ऑफ रोड जो है ये मैं आपको देता हूं। हाँ, ये आइए, लाख करोड़ में ये आंकड़े हैं। देखिए, ministry of defence 6.2 lakh crore, ministry of road and transport 2.78 lakh crore, ministry of rail 2.55 lakh crore, consumer affair 2.55 lakh crore, consumer affair 2.13 lakh crore, railway 2.55, transport 2.78 और डिफेंस 6.2 लाख करोड़। ठीक है, लाख करोड़ में ये आवंटन है। देखिएगा, थोड़ा सा और आगे चलते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ होम को मिला है 2.03 लाख करोड़, रूरल एंड डेवलपमेंट को 1.77 मिला है और केमिकल एंड फर्टिलाइजर को 1.68 मिला है। ठीक है, 1.68 मिला है जी। थोड़ा सा और आगे आइए, कम्युनिकेशन को 1.37 लाख करोड़ मिला है और एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स को 1.27 लाख करोड़ मिला है। तो ये आंकड़े हैं, इसको आपको छोड़ने नहीं है, आंकड़े रटने हैं और जितना ज्यादा रट दिए काम बन जाएगा जी। चलिए, ये सब तो आपको बता ही दिया, ये सब तो आपको बता ही दिया है, अभी बता के ही तो आए हैं। विशिष्ट मंत्रालय बिल्कुल ठीक है। रक्षा मंत्रालय, ये देखिए रक्षा मंत्रालय, रक्षा की बातें आ जाए, सिक्स छह इक्कीस पांच सौ छह पॉइंट टू लाख करोड़, तेरह दशमलव कुल बजट का तेरह दशमलव चार प्रतिशत है, तेरह दशमलव, और पहले वाले बजट से फोर पॉइंट सेवन टू प्रतिशत अधिक है, अधिक है। रक्षा पेंशन आवंटन एक इकतालीस यानी एक लाख इकतालीस हजार दो सौ पांच करोड़ पेंशन के लिए गया है। रक्षा पेंशन बजट जो है वो पहले से 2.17 प्रतिशत अधिक है। रक्षा में जो व्यय किया गया है 1.7 लाख करोड़ किया गया है और सशस्त्र बलों का जो राजस्व व्यय है बानवे हजार अट्ठासी करोड़ है। ठीक है, ये आंकड़े याद रखने हैं मेरे लाल, आंकड़े इसमें मेन है। तटीय रक्षक जो है कोस्टल है वो है छिहत्तर सौ इक्यावन करोड़ है। सीमा सड़क संगठन पैंसठ सौ करोड़ है। पूर्व सैनिक कल्याण योजना सिक्सटी नाइन सिक्स एट करोड़ है, यानी उनहत्तर हजार अड़सठ करोड़ है, यानी छह हजार नौ सौ अड़सठ, उनहत्तर हजार नहीं, छह हजार नौ सौ अड़सठ करोड़ है। डीआरडीओ जो संगठन है उसको तेईस हजार आठ सौ पचपन करोड़ मिला हुआ है। तो ये आंकड़े पेपर में सीधा पूछे जाएंगे। रेलवे में आ जाइए, पिछले बार की तुलना में 5.8 प्रतिशत ज्यादा है। मैंने आपको बताया था ना, दो लाख बावन हजार करोड़ रुपए बजट दिया गया है रेलवे को। तीन प्रमुख आर्थिक रेलवे कॉरिडोर, ऊर्जा, खनिज, सीमेंट गलियारे बनाए जाएंगे। प्रधानमंत्री गति शक्ति के तहत कुल 11 लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। याद रखना, चालीस हजार डिब्बों को चालीस हजार जो डिब्बे हैं उनको वंदे भारत के तर्ज पर बनाया जाएगा, पहले ही बताया था। तीन नए रेल कॉरिडोर पर अगले पांच सालों में काम पूरा होगा। पहला ऊर्जा, खनिज और सीमेंट गलियारा, पहला प्रोजेक्ट, पावर वाली चीजें बनेंगे। दूसरा बंदरगाह की कनेक्टिविटी जोड़ी जाएगी और तीसरा हाई क्वालिटी का जो अमृत चतुर्भुज गलियारा है, यानी रेलवे को भी डिजिटलाइजेशन के तहत पूरे भारत को जोड़ दिया जाएगा। चालीस हजार डब्बे आपको पहले ही पता है। 2031 तक माल ढुलाई की जो गति है 4000 मिलियन टन पर एनम से बढ़ाकर 8000 मिलियन टन प्रति वर्ष किया जाएगा। यानी 4000 मिलियन अब ढुलाई होती है अलग अलग डब्बों से, उसको बढ़ाकर 2031 तक 8000 में कन्वर्ट करना है। ये आंकड़े याद रखिएगा और आंकड़े याद रख दिए काम बन गया, आंकड़े याद रख दिए काम बन गया। लॉजिस्टिक दक्षता में सुधार, समग्र लागत की कमी आएगी। आप टेक्नोलॉजी को जोड़ दोगे तो बहुत सारी चीजें कम हो जाएंगी। ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन चीजें बनेंगी, कवच, जिससे आप देखते हो धुंध में ट्रेनें लेट हो जाती हैं या जंगली रास्ते से जब ट्रेन गुजरती है तो आगे जानवर आने की संभावना होती है, तो कवच बनाए जाएंगे। अगले पांच वर्षों के दौरान चालीस हजार ट्रैक बनाए जाएंगे और चार बार रेलवे में नई भर्ती, ये स्टार लगाइएगा, साल में चार बार रेलवे की भर्ती आएगी, जनवरी, अप्रैल, जून, अक्टूबर। अरे भैया आ जाना, भाई साहब ये बजट में कहे हैं तो आ जाना, ये नहीं कि बजट का जुमला होना। भैया ये बजट अगर आपने दिया है तो प्लीज इस पर कायम रखना और ये भर्ती निकालते रखना, पूरी जनता आपके साथ रहेगी। बस ये काम करते रहना, जो वादा किया है वो निभाना पड़ेगा, अब छोड़कर कहां जाना पड़ेगा। ये कर देना भैया, नियुक्तियां होंगी, चार बार रेलवे की नियुक्तियां होंगी। <clears throat> 2030-31 तक रेलवे में वोटिंग की समस्याएं पूर्ण रूप से खत्म कर दी जाएंगी। उत्तर प्रदेश में बजट का जो है 19,575 करोड़ रुपए दिए गए हैं और मध्य प्रदेश को 15,000 के करीब रेलवे को दिए गए हैं। सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश रेलवे को मिला है। ठीक है, रेलवे की बात मैं कर रहा हूं, रेलवे की मैं बात कर रहा हूं जी। अब आ जाइए कृषि बजट में। कृषि याद रखना, एक लाख सत्ताईस हजार चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए प्रोजेक्ट मिला है कृषि में, जबकि कृषि विभाग को एक लाख सत्रह हजार पांच सौ अट्ठाईस और कृषि अनुसंधान को निन्यानवे नौ हजार नौ सौ इकतालीस करोड़ रुपए मिला है। प्रोजेक्ट याद रखिएगा, आंकड़े याद रखिएगा। एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट, कृषि क्षेत्र में मूलधन और किसानों की आय बढ़ाने का वादा किया गया है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत 11.8 करोड़ किसानों को सीधी डायरेक्ट वित्तीय सहायता प्राप्त हुई है। प्रधानमंत्री फसल योजना के तहत 4 करोड़ किसानों को फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री संपदा योजना के तहत 38 लाख किसान लाभान्वित, रोजगार के 10 लाख अवसर बनाए गए हैं कृषि में। इलेक्ट्रॉनिक्स नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट में 1361 मंडियों को डिजिटल कर दिया गया है। पशुपालन और डेयरी विभाग को 4521 करोड़ मिला है, स्टार लगा लीजिए। पुरुषोत्तम रूपाला डेयरी मिनिस्टर हैं, स्टार लगा लीजिएगा, पेपर में आना ही आना है, कहीं नहीं जा सकते हैं आप। स्वास्थ्य विभाग, क्या बात है, इकाई दहाई से नब्बे हजार छह सौ अंठावन करोड़ रुपए प्राप्त हुआ है, जो पहले से 5.8% ज्यादा है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय को सत्तासी हजार छह सौ छप्पन करोड़, जो ये डिपार्टमेंट है हेल्थ, और इसमें रिसर्च को मिला है 3001 करोड़ रुपए इस बजट में। आयुष मंत्रालय को 33,712 करोड़ मिला है। फार्मास्यूटिकल विभाग को चार हजार नवासी करोड़ रुपए मिला है। जनधन औषधि योजना के लिए 1000 करोड़ रुपए मिले हैं और 30 लाख से अधिक सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ताएं, आशा और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायकों को आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत स्वास्थ्य बीमा के दायरे में आशा बहन कर्मी को स्वास्थ्य बीमा के दायरे में रखा गया है और वो काम कर रही है बेहतरीन। अभी सर्वाइकल यानी ग्रीवा कैंसर की रोकथाम के लिए 9 से 14 वर्ष के आयु की लड़कियों को टीकाकरण प्रोत्साहित किया गया। अभी देखे थे मीडिया में एक एक्ट्रेस थी, कहा गया कि वो उनका डेथ हो गया, पता नहीं क्या चल रहा है, उनका भी डेथ इसी वजह से हुआ है, सर्वाइकल कैंसर के वजह से। ये जो शरीर के जो निचले हिस्से के जो ऑर्गन है फीमेल के, वहां पर कैंसर हो जाता है और कहा जाता है कि इसमें टीकाकरण बहुत जरूरी है और शुरुआत के 3 साल तक अगर टीकाकरण हुआ, 1 साल, 2 साल, 3 साल तक, तो डॉक्टर बताएंगे जो गायनोकोलॉजिस्ट हैं कि 3 साल के बाद वो जांच करेंगे दोबारा से, अगर ठीक हो गया तो दोबारा से इंजेक्शन की जरूरत नहीं है, और अगर जांच में फिर पाया गया कि नहीं अभी जरूरत है तो आगे भी वो टीके लगाए जा सकते हैं। तो उनके लिए है जी स्वास्थ्य में ये सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों को डिजिटल किया जाएगा। You win platform और सघन मिशन इंद्रधनुष तेजी से आपको टीकाकरण किया जाएगा, जिससे आपको इंसेफ्लाइटिस ये सब होते हैं वो नहीं होंगे। कृषि, प्रधानमंत्री किसान आवंटन लगभग साठ हजार करोड़ रुपए कृषि में गया है। उपभोक्ता मंत्रालय, खाद्य सार्वजनिक वितरण मंत्रालय को 2.13 लाख करोड़ मिले हैं। खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग को लगभग दो लाख तेरह हजार उन्नीस करोड़ रुपए मिले हैं और रासायनिक और उर्वरक मंत्रालय को 1.68 लाख करोड़ रुपए प्राप्त हुआ है। आंकड़े याद रखना है मेरे लाल, आंकड़े याद रखना है। तो आपको ये फीचर्स याद किए, ये देखिए, सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, डेवलपमेंट इंडिया दो हज़ार सैतालीस तक हमने कहा तो था कि हम पूर्ण विकसित हो जाएंगे, डेवलपमेंट इंडिया। और क्या चाहिए? विजन, यही तो अपना विजन है, सैतालीस तक का विजन है कि हम विकसित भारत हो जाएंगे। तो आपसे पेपर में यही तो पूछ लेगा कि विकसित भारत की क्या योजना है। ये देखिए, सबका साथ सबका विकास, ये देखिए, ये देखिए। और क्या चाहिए मेरे लाल, और क्या चाहिए आपको, और क्या ही चाहिए आपको। <clears throat> चलिए ये थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, ये थोड़ा सा रुपया कहां से आता है, ये देखिए, मान लेते हैं रुपया देखो कहां से आता है। देखिए जो हमारे पास पैसा कमाई आता है सरकार की, देखिए जब हम कहीं से उधारी लेते हैं तो 28 परसेंट उधारी से आता है। अगर 100 परसेंट आप ले रहे हो, मान लेते हैं 100 परसेंट हमारे पास पैसा है, तो 28 जो परसेंट पैसा है वो उधारी से, विदेशी उधारी से आता है। सात परसेंट नॉन टैक्स से, एक percent non debit capital receipt से, और चार परसेंट कस्टम से आता है, जीएसटी से 18 परसेंट आता है, कॉरपोरेट टैक्स से 70 परसेंट, एक्साइज से पांच परसेंट, इनकम टैक्स से 19 परसेंट। यहां से हमारा पैसा आता है। और याद रखिएगा मेरे दोस्त मेरे लाल, और पैसा खर्च कहां से होता है सरकार का, वहां आइए जरा, सरकार का पैसा खर्च कहां से होता है वो जरा देखिए, वो देखिए जरा। यानी जो हम कर्ज लिए हुए हैं उसका इंटरेस्ट भी तो देते हैं 20 परसेंट। स्पॉन्सर्ड जो सेंट्रल के स्पॉन्सर्ड स्कीम है 8 परसेंट खर्च करते हैं, जो सरकार सब्सिडी देती है 6 परसेंट, जो डिफेंस में खर्चा करती है 8 परसेंट, सेंट्रल सेक्टर स्कीम में 16 percent, finance commission and transfers में 8 परसेंट, स्टेट को टैक्स एंड ड्यूटी जो शेयर करती है 20 परसेंट, अदर एक्सपेंडिचर में हम 9 परसेंट खर्च करते हैं और पेंशन में हम 4 परसेंट खर्च करते हैं। सरकार यहां खर्च करती है, रुपीज गोज टू, और रुपीस कम टू, यानी यहां से हमारा पैसा आता है और आपको मैंने बताया यहां हमारा पैसा जाता है। तो शायद मेरे हिसाब से आपने ये बजट देख लिया। पीडीएफ, पीडीएफ जो है आपको Galaxy Axis के टेलीग्राम पर मिल जाएगा, आप जुड़िए और वहां से अपना पीडीएफ भी ले लीजिए। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार दोस्तों।